दोस्तों एका फिर से स्वागत है आपका हमारी क्यों में क्या आपने कभी सोचा है कि सिर्फ 5 सेकंड के लिए अगर ऑक्सीजन हमारी प्रत्वी से पूरी तरीके से गायब हो जाए तो क्या होगा? दोस्तों अक्सर हमें कहा जाता है कि पेड़ पौथे लगाओ अक्सीजन बहुत सरूरी है मैं यकीन से कहा रहा हूँ इस वीडियो को देखने के बाद आपको अक्सीजन की असली एहमियत पता चले की और आप मेंसे जातर लोग ये बाद सोच रहे होंगे कि 5 सेकंड में तो क्या होगा? सांस रोक लेंगे? 5 सेकंड भई कौन सी बड़ी बात है? है ना? दोस्तों हम आपको बता दें पलक जपकते ही ताज महल स्टैचू अफ यूनिटी कुतुम मिनार समेथ दुनिया की एक-एक इमारत चकना चूर हो जाएगी ऐसा इसलिए होगा क्यूंकि लग-बग हर इमारत कंक्रीट से बनती है और कंक्रीट के कड़ों यानि पार्टिकल्स को एकठा ऑक्सीजन ही रखता है बिना ऑक्सीजन के कंक्रीट सिर्फ धूल है इन 5 सेकंड में ही आपकी चमड़ी एकदम चल जाएगी दरसल सूरे की किरणों के साथ बहुत डेंजरिस अल्टरावालेट रेज भी आती है जो हमारी चमड़ी के लिए बहुत खातक है ओजोन लेयर ही इन अल्टरावालेट रेज को हमारी चमड़ी को जलाने से रोकता है ओजोन लेयर ऑक्सीजन की मॉलिक्यूल से ही बनती है अगर ओजोन लेयर नहीं होगी तो हम पापड की तरहां सिख जाएंगे यकीन मानिये इन पांस सेकंड्स में हमारे कान के परदे फट जाएंगे अक्सीजन खोने का मतलब हमारे आस पास के एर प्रिशर का 21% कम होना है हवा के दबाव में अचानक से बदलाव होगा जो हमारा कान एडप्ट नहीं कर पाएगा जिसकी वज़ा से हम हमेशा के लिए सुनने की क्षमता को खो देंगे इनी पांस सेकंड्स में धर्ती की सरफेस यानि सतह तूट कर चकना चूर हो जाएगी आपके पैरों के नीचे जो जमीन है वो तूटना चालू हो जाएगी और वो तब तक तूटेगी जब तक सब कुछ खत ना हो जाएगी और आप धर्ती में समा जाएंगे ऐसा इसलिए होगा क्योंकि प्रत्वी की जो सता है वो 45% आक्सीजन से बनी है जी हाँ 45% और अक्सीजन ही इसके पार्टिकल्स को जोड कर रखता है अक्सीजन के गायब हो जाने से ये जोड छूट जाएगा और पैरों के तले जमीन खिसक जाएगी और इन्ही पांस सेगेंट्स में सारी नॉन इलेक्रिक गाड़ियां बंद हो जाएंगी और सारे हवाई जहास, हेलिकॉप्टर्स, जमीन पर आगे रेंगे आपको पता है आग जलने के लिए उक्सीजन जरूरी है और इंजन जलने के लिए कंबरिशन प्रोसेस का होना बहुत जरूरी है इट इस वेरी वेरी इंपॉर्टन्ट ऑक्सीजन ना होने पर कंबरिशन नहीं होगा और सारे इंजन बंद हो जाएंगे इन पांच सेगेंट्स में ओशन जैसे सभी जलसंसाधन गैस में बदल जाएंगे क्योंकि पानी जो होता है वो दो एलिमेंट से बना होता है हाईडरोजन और ऑक्सीजन और जब ऑक्सीजन मौजूद नहीं होगा तो केवल बचेगा हाईडरोजन और हाईडरोजन सबसे हलकी कैस है तो ये जल्द ही प्रत्वी से निकल कर स्पेस में चला जाएगा दिन में भी पूरी दुनिया में अंधेरा चाजाएगा ऐसा इसलिए होगा क्योंकि ऑक्सीजन सूरी की किर्णों को फैलाने में मदद करती है और अगर ऑक्सीजन नहीं होगी तो रोशनी नहीं फैलेगी और पूरी दुनिया में अंधेरा चाजाएगा आप सोचने होंगे 5 सेकंड्स के बाद क्या होगा तो दोस्तों 5 सेकंड्स के बाद जो होगा उसको देखने के लिए आप जिन्दा नहीं पच्छ सकते ऐसा इसलिए होगा क्योंकि आपका शरीर 70% पानी से बना होता है और जैसा कि आपको पता है ऑक्सीजन के बिना पानी असंभव है तो हमारे सारे सेल्स विसफोर्ट हो जाएंगे सोचे सिर्फ 5 सेकंड्स अक्सीजन ना होने पर इस दुनिया का क्या होगा अब समझाया होगा कि अक्सीजन की क्या फैलियू है दोस्तों हमारी वीडियो आपको कैसे लगी प्लीज कॉमेंट करके जरूर बताईएगा